Hello guys, welcome back to my channel. आज एक नया वीडियो लेके आया हूँ, bgmi कैसे खेल सकते हैं msi app player के अंदर। ठीक है, तो आज पूरा वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप हर स्टेप में बताऊँ कैसे खेलना है। बहुत सारा रिक्वेस्ट आए थे कि प्लीज़ एक वीडियो बना दीजिए, हम भी खेलना चाहते हैं एमुलेटर पे, तो मैंने बना दिया भाई। ये मैं बहुत टाइम स्पेंड किया है इस वीडियो पे और होप आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तुरंत ही। पहली चीज़, ये जो आप देख रहे हो डेस्कटॉप पे M S I apps, M S I files 2.0, इसको आप डाउनलोड कर लेना। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, इसको ज़रूर डाउनलोड करना और मेरे साथ ही स्टेप्स को फॉलो करना ताकि आप कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहला स्टेप ये होगा कि अगर आप पहले कभी इंस्टॉल किए थे M S I app player या अनइंस्टॉल भी कर चुके हो तो ये स्टेप ज़रूर करना। ठीक है, तो पहला स्टेप होगा कि आपको एम एस आई, अगर आपके सिस्टम पे अभी भी M S I app player है तो इसको अनइंस्टॉल करना है। ठीक है, तो कंट्रोल पैनल पे चलते हैं, प्रोग्राम्स एंड फीचर्स, और उसमें जाएंगे हम M S I app player पे। M S I app player, इसको अनइंस्टॉल, यस, ठीक है, अनइंस्टॉल कर दिया हमने, इसको अनइंस्टॉल कर रहे हैं हम, क्लिक ऑन अनइंस्टॉल, कंप्लीटेड। ठीक है, अगर आपने ये आपके सिस्टम पे M S I app player uninstall already हो चुका है तो इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा। अगला स्टेप लेकिन ज़रूर कीजिए, अगर आपने अनइंस्टॉल किया है या आपके सिस्टम पे ऑलरेडी है और आप इसको अनइंस्टॉल कर रहे हो, प्लीज़ इस स्टेप को ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, अभी आपको ओपन करना है registry editor, run as administrator. ठीक है, तो ये जो है आपको मैं क्लियरली बता दूंगा, इस पर जाइएगा एच की लोकल मशीन में और उसके अंदर आपको जाना पड़ेगा सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर के अंदर आपको देखना पड़ेगा कि आपके सिस्टम पे ब्लू स्टैक्स है तो इसको डिलीट इमीडिएटली कर दीजिए। यस, देखिएगा कि कहीं पे एम एस आई ऐप है क्या, नहीं है। ठीक है, तो इस विंडो को मैं अभी बंद कर रहा हूँ। और हमने जो फाइल्स डाउनलोड किए थे जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया था, उसमें ये सब फाइल्स होंगे, तो इसमें आपको M S I app install करना है। यस, ठीक है, आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो C drive, D drive, E drive, कोई भी ड्राइव में इंस्टॉल कर सकते हो जहाँ पे आपको इच्छा, आपकी इच्छा है। ठीक है, इंस्टॉल कर लीजिएगा और मेरे साथ स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए।
ठीक, तो ये हो गया इंस्टॉल। अभी इसको खोलना नहीं है, सिर्फ इसको बंद कर देना है। चलिए इसको बंद कर देते हैं, क्लोज। ये रहा हमारा नया आइकॉन आ चुका है msi app player का। इस पर राइट क्लिक कीजिए, properties, open file location. File location में आपको ओपन करना है H D multi instance manager. Multi instance manager पे आप राइट क्लिक कीजिए, सेंड टू डेस्कटॉप। ठीक है, तो इसको बंद कर दे, इसको भी बंद कर दीजिए। ये अभी देख रहे हैं ये H D multi instance manager, इसको ओपन कीजिएगा। आप अगर आप यहाँ पे नॉगट देख रहे हैं और आपको यहाँ पे पाई नहीं दिख रहा है तो आपको ये एक्स्ट्रा स्टेप करना पड़ेगा। अगर आपके सिस्टम पे ऑलरेडी पाई सिक्सटी फोर दिख रहा है तो ये स्टेप स्किप कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि आपके, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको नॉगट दिख रहा है यहाँ पे तो आपको ये स्टेप करना ही है, मेरे साथ कर फॉलो कीजिएगा, ठीक है। इंस्टेंस पे क्लिक कीजिए, फ्रेश इंस्टेंस, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है पाई सिक्सटी फोर, नेक्स्ट, और यहाँ पे आपको आपके सेटिंग्स, सिस्टम के सेटिंग्स के हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिए, आप जो भी चाहिए आप सेलेक्ट कर सकते हो। अभी के लिए मैं ये बाय डिफ़ॉल्ट ये सब सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आप बाद में भी हम सेटिंग्स में जाके ये सब चेंज कर सकते हैं। डाउनलोड, तो ये डाउनलोड हो रहा है फ़िलहाल, ठीक है, तो ये हो चुका है डाउनलोड। अभी अगला स्टेप होगा कि हमने ये जो दो ऐप्स यहाँ पे डेस्कटॉप पे रखा है, इन दोनों को हमें डिलीट कर देना है, ठीक है, इनको डिलीट कर दीजिए। और यहाँ पे जो msi app player Nougat version है इसको भी आप डिलीट कर दो, ठीक है, डिलीट कर दिया। अभी यहाँ पे इसका शॉर्टकट सेंड डेस्कटॉप करना है, क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट 564 का, ठीक है, कर दे, हो गया डेस्कटॉप शॉर्टकट क्रिएट। तो ये आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो अगला स्टेप है हमको फिर से रजिस्ट्री एडिटर में जाना है और इसको पहले इसको बंद कर देते हैं, बंद, और उसके बाद हम रजिस्ट्री एडिटर खोलते हैं फिर से, ओपन रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, और हम यहाँ पे जैसे हम पहले गए थे एच के लोकल मशीन में जाएंगे, उसके बाद सॉफ्टवेयर के नीचे देखेंगे, और अगर हम यहाँ पे ब्लू स्टैक्स देखेंगे तो इसको हमें राइट क्लिक करके एक्सपोर्ट करना है और इसको एक्सपोर्ट कीजिए डेस्कटॉप पे, ठीक है, और इसका नाम दे दीजिए एम एस आई रेजिस रेज, ठीक है, इसका नाम दे देंगे एम एस आई रेज और डेस्कटॉप पे सेव कर देंगे और इसको हम बंद कर देंगे, ठीक है, रजिस्ट्री एडिटर को बंद कर देंगे, ठीक है। अब ये रहा हमारा रजिस्टर, ठीक है, इसको राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद ओपन विथ, सॉरी हाँ ओपन विथ नोटपैड कीजिए और यहाँ पे आप देखेंगे एम एस आई फाइव, तो इसको एन एक्स टी टाइप करके सेव कर लीजिएगा और उसके बाद इसको बंद कर दीजिए। ठीक है, तो अगला हमारा ऑप्शन है कि इसको डबल क्लिक करके इसको रन करना है। यस यस ओके, क्लिक करके इसको रन कर दिया हमने। ठीक है, तो अगला हमारा स्टेप होगा, हमने ये जो फाइल्स डाउनलोड किए थे डेस्कटॉप पे, इसको ओपन कीजिए। यहाँ पे आपको ब्लू स्टैक्स ट्वीकर दिखेगा, इसको ओपन कीजिए डबल क्लिक करके और इसको मिनिमाइज कर दीजिए। और यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे M S I app player दिख रहा है और आप सेटिंग्स में जाके चेक कीजिएगा ये ब्लू स्टैक्स फाइव ही है। ठीक है, और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे ब्लू स्टैक सेलेक्ट, अगर ये है तो ये सब ठीक है, इसको सेलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे रूट पे आ जाइए और रूट पे आके यहाँ पे अनलॉक पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे ओके, यहाँ पे ट्रू हो चुका है, ये अनलॉक हो चुका है। ठीक है, अभी हम इसको रन करेंगे। ठीक है, अभी M S I app explorer open हो रहा है। तो जैसे मैं कह रहा था पहले कि हमें यहाँ पे सेटिंग्स चेंज करना है, तो हम यहाँ पे सेटिंग्स चेंज करेंगे। ठीक है, ठीक है, तो अभी इसको सेटिंग्स में जाएंगे, क्लिक करेंगे इस पर परफॉर्मेंस, जैसे मैं कह रहा था, सी आ, आपके सिस्टम पे डिपेंडेंट है ये पूरा। अगर आपके सिस्टम में एट कोर्स है तो फोर कोर्स सेलेक्ट कीजिए। अगर आपके मतलब मेरे मैं तो सिक्स कोर्स सेलेक्ट करूँगा, अगर दो कोर्स एटलीस्ट मैं छोड़ दूंगा, ठीक है, ताकि थोड़ा बहुत ये आ, रहे, गैप रहे, पूरा सिस्टम का रिसोर्सेज यूज़ ना कर ले एम एस आई emulator. और यहाँ पे जी रैम जो है, मैं मेरा सिस्टम में thirty two G B RAM है, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट देना चाहता हूँ, उससे ज़्यादा नहीं देना चाहता हूँ क्योंकि उसे ज़्यादा कंज्यूम करता है ये एमुलेटर है, तो मैं दूंगा एट वन नाइन सिक्स। ठीक है, हाई परफॉर्मेंस मोड पे रख रहा हूँ। और यहाँ पे जो देख रहे हैं आप एनेबल हाई फ्रेम रेट, अगर आपका स्क्रीन सपोर्ट करता है सिक्सटी फ्रेम से ज़्यादा, सिक्सटी हर्ट्ज से ज़्यादा, मेरा मॉनिटर जो है वन सेवेंटी हर्ट्ज तक सपोर्ट करता है फ्रेम्स, तो मैं यहाँ पे वन ट्वेंटी रखता हूँ, मैं उससे ज़्यादा नहीं चाहिए इस गेम के लिए, उतना उतना काफ़ी है। Display F P S during game play, ताकि आपको गेम प्ले का एफ पी एस देखना है तो ये भी आप इनेबल कर सकते हैं। सेव चेंजेस, ये रिस्टार्ट कर लेगा, अभी हो जाएगा। ठीक है, हम रिस्टार्ट होने का इंतज़ार कर रहे हैं, अभी रिस्टार्ट हो गया।
ठीक है सर, रीस्टार्ट हो गया। सेटिंग्स में जा रहे हैं। अगला चीज़ होगा डिस्प्ले। डिस्प्ले में मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ फुल एच डी और डी पिक्सल डेंसिटी 240। आप 250 ये क्यू एच डी भी सेलेक्ट कर सकते हो और अल्ट्रा एच डी भी सेलेक्ट कर सकते हो, आपके सिस्टम पे डिपेंडेंट है, ठीक है। और यहाँ पे एम एस आई यहाँ पे जो है जो मैं डिफ़ॉल्ट पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। अगला सेटिंग जो है ग्राफिक्स है, तो यहाँ पे मैं ओपन जी एल सजेस्ट करूँगा, हमेशा सेलेक्ट करिए ताकि आपको ब्लैक स्क्रीन वगैरह कुछ ना आए। और इंटरफेस रेंडर जो है ऑटो पे छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पे सॉफ्टवेयर एनकोडिंग जो है मैं यहाँ पे इसको ऑन रख रहा हूँ। अगर आपका सिस्टम लैग हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं तो इसको डिसेबल कर दीजिएगा, ठीक है। और अगला ऑप्शन है कि A M D Radeon R X sixty eight hundred X T है, उसको इनेबल कर दीजिएगा, मतलब आपका जो जी पी यू न्यूज़ है उसको prefer dedicated G P U enable कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद अगला ऑप्शन है फ़ोन का, तो फ़ोन में आपको क्रिएट करना पड़ेगा एक कस्टम प्रोफाइल, उसमें आपको सेलेक्ट करना है सैमसंग, एग्जैक्टली यही ऑप्शन चूज कीजिएगा, S twenty four ultra, sorry twenty five नहीं अल्ट्रा, और यहाँ पे रहेगा S M hyphen X nine one zero select कीजिए और नेटवर्क जो है एयरटेल सेलेक्ट करना है, ठीक है। और सेव चेंजेस पे क्लिक कीजिए और उसके नेक्स्ट ऑप्शन होगा एडवांस। एडवांस पे ये सब ठीक लग रहा है, इसको कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और अभी हम जाएंगे अपना ट्वीकर पे और इसको हम पैच करेंगे, अभी पैच करेंगे। अगर फॉल्स आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला स्टेप है इंस्टॉल सुपर सू, इस पर क्लिक करेंगे। सुपर सू अगर यहाँ आप देखो ये इंस्टॉल हो चुका है, ट्रू दिखा रहा है। अभी अपडेट एस यू बाइनरी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फाइव सेकेंड्स फाइव सिक्सटी फोर दिखा रहा है, मतलब फाइव सेकेंड्स में ये हो जाना चाहिए रूट। ट्रू आ गया, ये रूट हो चुका है सक्सेसफुली, तो हम इसको बंद कर देंगे, ठीक है। अभी इसको भी हम बंद कर देंगे, इसको खोलेंगे नहीं, ठीक है। अभी इसको तीन बार, ठीक है, एक बार बंद कर दिया, अभी फिर और दो बार हमको बंद करना है इसको खोल के, ठीक। तो अभी फिर से बंद कर देंगे, क्लोज, फिर से खोलेंगे, इसको फिर से बंद कर देंगे, क्लोज, इस बार खोलेंगे।
Okay, so now we'll have to just check कि सुपर सूप ठीक से इंस्टॉल हुआ है कि नहीं और रूट हुआ है कि नहीं। ऑलराइट, तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे नो ऐप्स कॉन्फ़िगर्ड है, ये ब्लैंक है, ये ये भी ब्लॉक्स जो है ब्लैंक होना चाहिए, ठीक है, ये सब ठीक है। तो चलिए इसको बंद कर देते हैं, हमारा ये रूट हो चुका है। तो अगला स्टेप होगा कि हमें यहाँ से आई आई ओके, यहाँ से एपी को ये सब चीज़ें कॉपी करने हैं हम। ओके, कॉपी करना है, ओपन करना है। तो ये प्रोसेस नॉर्मली लगता है पाँच से दस मिनट तक, आपके सिस्टम के स्पीड पे डिपेंड होता है, ठीक है। तो वेट कर लेते हैं सब कॉपी होने तक। ओके, तो यहाँ पे दिखा रहा है जिस ऐप में भी हार्मफुल, तो ये इग्नोर कर सकते हो आप और इंस्टॉल एनीवेज पे क्लिक कीजिए। ये इंस्टॉल जैसे ही हो जाएगा तो ये हमारा प्रोसेस जो है हो जाना चाहिए, ठीक है। ये सब हो चुका है। तो अगला नेक्स्ट स्टेप है हमें रूट एक्सप्लोरर को खोलना है और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है नेक्स्ट टाइम और इसको अनटिक करके ग्रांट करना है अलाउ। ओके, ठीक है, तो हमारा रूट एक्सप्लोरर सेट है। अब इसको बंद कर देंगे और हम बैटल ग्राउंड्स को खोलेंगे, गेम शुरू कर सकते हैं हम, ठीक है। और इसके बाद हम देखेंगे कि आगे क्या करना है। अलाउ। तो पहला चीज़ तो हमें इसमें लॉगिन करना है, जो कि अभी हम करेंगे। तो तीन तरीके हैं लॉगिन करने के, एक है फेसबुक, दूसरा है आ, अरे यार ये तो गेम बंद हो चुका, ठीक है। तो ये होता रहता है, तो ये ठीक है, कोई बात नहीं, फिर से आप ओपन कर सकते हैं कोशिश करके। कभी कभी ये गेम बंद हो जाता है दो तीन बार, तो इसको खोलना पड़ता है, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है तीन दो तीन बार आपने खोला फिर भी यही प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप बंद करके इस बार खोलते हैं, ठीक है। msi app player को बंद कर दिया हमने और अभी फिर से ओपन करते हैं, इस बार हो जाना चाहिए। और अभी गेम हम चालू करते हैं, ठीक। क्राफ्टॉन खुल रहा है, ओके, यहाँ तक ठीक है। ओके, ये पैच डाउनलोड कर रहा है फ़िलहाल, ठीक है। तो यहाँ पे दो ऑप्शंस आएंगे आपको, लो स्पेक रिसोर्सेज या high spec resources HD वाला। तो मैं अपना सिस्टम के हिसाब से हाई स्पेक डाउनलोड करने वाला हूँ, ठीक है। आप अपने सिस्टम के हिसाब से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ़िलहाल ये डाउनलोड हो रहा है, तो इसमें डाउनलोड होने में बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। तो तब तक हम इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देंगे।
पाँच मिनट तो लगेगा ही जिस हिसाब से ये डाउनलोड हो रहा है, बहुत तेज़ी से तो नहीं हो रहा है एक्चुअली, बट देखते हैं, ठीक है। ओके डोकी गाइज, पूरा गेम डाउनलोड हो चुका है, अपडेट एच डी रिसोर्स पैक। अभी हम आगे बढ़ते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे रीस्टार्ट होने के लिए। फिलहाल तो वेट कर रहे हैं। बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया देखिए गेम चालू हो चुका है। चलिए हम लॉगिन करते हैं अभी। जैसे मैं पहले कह रहा था कि तीन ऑप्शन मिलते हैं, ट्विटर, फेसबुक और गूगल। तो मैं लॉगिन करने वाला हूँ गूगल से, ठीक है।
तो लॉगिन कर चुका हूँ मैं। तो लॉगिन हो चुका है।
भाई लोग गेम के अंदर अभी आपको एक एरर मैसेज दिखाई देगा, Restricted Area. तो इसको कैसे टैकल करना है ये अभी मैं आपको बता देता हूँ। इसको ओके कर देते हैं और इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। हम इसको बंद कर देंगे। अभी हमको ये सेट सिस्टम ऐप्स में जाना है, media manager, import from Windows, और हम जाएंगे डेस्कटॉप पे जहाँ पे ये हमारा एम एस आई फाइल्स है, उसको ओपन करेंगे। वहाँ पे आपको रूट डेटा फाइल्स दिखाई देगा, इसको ओपन करते हैं, ठीक है। और इसको हम बंद कर देते हैं। अभी हम जाएंगे जिया आर्काइवर में, अलाउ करेंगे, okay, D C I M shared folder, और इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे लेफ्ट क्लिक करेंगे और एक्सट्रैक्ट करेंगे यहीं पे, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो चुका है, इसको बंद करेंगे और फिर से रूट एक्सप्लोरर में जाएंगे। अभी स्टोरेज, स्टोरेज में हम जाएंगे D C I M shared folder, और इस शेयर्ड फोल्डर में आपको ये फाइल्स और एल आई बी कॉपी करना है। तो कैसे कॉपी करेंगे, लेफ्ट क्लिक लॉन्ग प्रेस करना है दोनों फाइल्स पे, और उसके बाद राइट में आप देखेंगे यहाँ पे कॉपी ऑप्शन है, कॉपी करेंगे, रूट में जाएंगे, रूट में डेटा, फिर से डेटा, डेटा और एक बार क्लिक करना है हमें। डेटा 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 कहाँ मिस हो गया भाई, हाँ यहाँ पे डेटा। इसके नीचे हम सबसे नीचे वाले ऑप्शन में जाएंगे, com dot PUBG dot I mobile, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे राइट पे जो देख रहा है आप ऑप्शन पेस्ट का, इस पर क्लिक करेंगे, do this for for all existing items पे क्लिक करके मर्ज कर देंगे, ठीक है। और ये हो गया हमारा इसका डाउनलोड, इसमें हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा और ऐसे ही हो, ये दस पंद्रह सेकेंड लगेगा। इसको बंद कर देंगे अभी और अभी फिर से गेम चालू करेंगे।
ठीक है, वेट कर रहे हैं अभी। आप देख पा रहे हो अभी कि गेम लोड हो रहा है और गेम हम लॉग इन कर चुके हैं गेम के अंदर। ठीक है, ये रहा पूरा इंस्टॉलेशन। अभी और दो स्टेप है। ठीक है, मान लो आपको गेम खेलना है, ठीक है, तो उसके पहले मैं आपको सेटिंग्स दिखा देता हूँ। कुछ सेटिंग्स यहाँ पे जाएंगे ऑडियो पे, पहले इस बैकग्राउंड म्यूजिक को बंद कर देंगे। ठीक है, graphics alt smooth extreme plus apply कर देंगे। ठीक है, तो ये रहा हमारा ग्राफिक्स, कलरफुल में डालेंगे, ओके। और दूसरा कंट्रोल्स है, कंट्रोल्स पे जाएंगे, एडवांस पे जाएंगे और यहाँ पे टीपीपी को पूरा फुल कर दीजिए, स्प्रिंट को भी पूरा, एफपीपी को पूरा करके। ठीक है, उसके बाद जाएंगे हम कस्टमाइज बटन्स पे, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए, कस्टमाइज बटन्स क्लिक कीजिए, लेआउट जो है इस पे आप थर्ड वाला सेलेक्ट कीजिएगा, यूज़ ऑलरेडी इन यूज़, तो ये हम फीचर नहीं, ये वाला यूज़ करेंगे हम, यूज़। ठीक, और यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। ठीक है, और अभी हम जाएंगे msi app player के गेम कंट्रोल्स पे और वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा की सेटिंग्स। ठीक है, और ये हम सेलेक्ट करेंगे 1080p के लिए, क्योंकि मेरा जो है मैं 1080p पे खेलने वाला हूँ। सो इसको क्लिक करता हूँ मैं कंट्रोल्स एडिटर पे, और आप यहाँ पे देखोगे, आप देख रहे हैं ना यहाँ पे F1 जो है हम इसको चेंज कर देंगे टू कंट्रोल, क्योंकि मुझे कंट्रोल इस्तेमाल करना, ये जो है माउस लॉक के लिए है, तो ये माउस लॉक अनलॉक, लॉक और अनलॉक करने के लिए है, उस पर ये हो गया सेट।
और इस पर भी यहाँ पे तो तो यहाँ पे जो आप की बटन देख रहे हो यहाँ पे माउस का, तो ये हम यहाँ पे सेट करने वाले हैं, ठीक। ये राइट क्लिक जो है ये हमें एम के लिए चाहिए, तो हम ये लेके जाएंगे इस पे, ठीक है। और स्प्रिंट के लिए स्पेस जेड, ये रहा हमारा ये रीलोड के लिए ये हुआ, और ये रहा बी का हमारा जो है सिंगल और डबल बुलेट के लिए, और ये रहा वेपन वन वेपन टू, ये ग्रेनेड के लिए है, ठीक है। टैप के लिए तो ये बैक रैक हो गया, और ये मैं निकाल देता हूँ यहाँ पे क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये स्प्रिंट जो है शिफ्ट यहाँ पे मैं लगाने वाला हूँ, ये जो शिफ्ट जो यहाँ पे है ये की मैं शिफ्ट इस पर लगा दूँगा, ठीक है, ताकि जब भी मैं शिफ्ट प्रेस करूँ ये ऑटोमेटिकली रन हो, ठीक। और इसको मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। ये सेटिंग सेव हो चुका है अभी, और इसको मैं बंद कर देता हूँ, और इसको भी मैं सेव कर देता हूँ। लेआउट हैव बीन सेव। तो हम चलेंगे वापस लॉबी के अंदर, ठीक है।
अभी आप अगर देखोगे तो ये यहाँ पे गेम चालू नहीं होगा। अगर जब भी मैं क्लिक करूँगा ये गेम नहीं चालू होगा, क्योंकि हमने बहुत देर लॉबी में बिता दिया तो इसके वजह से ये गेम चालू नहीं होगा। तो उसके लिए हमें एक और एक स्टेप है जो करना है। तो आपको पहले यहाँ पे क्लिक करना है, सेटिंग्स पे जाओ, लॉग आउट, ओके। अगर आप ट्विटर से लॉगिन कर रहे हो तो आपका ट्विटर जो प्रोसेस है उसको फॉलो करना। मैं गूगल से कर रहा हूँ तो इसलिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो अभी मैं लॉबी में जा रहा हूँ। ट्रेनिंग ग्राउंड्स पे जाके हम ये इस्तेमाल करेंगे ताकि आपको पता चले कि आगे क्या करना है, ठीक है। ठीक है, अभी ट्रेनिंग ग्राउंड डाउनलोड हो चुका है। हम ट्रेनिंग ग्राउंड सेलेक्ट करेंगे और स्टार्ट हो चुका है। ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर जा रहे हैं। जैसे ही एटी परसेंट होता है हमको फॉल मॉड्स पे ओपन करना है, ऑन क्लिक करना है, ओके, और वापस गेम के अंदर जाना है। ये हर बार जब भी आप गेम के अंदर जा रहे हो एटी परसेंट पहुँचता है, उसके बाद ये फॉल मॉड्स आपको ऑन करना है ताकि आप गेम के अंदर जा पाओ। अभी अब अगर आप देख रहे हो तो गेम स्मूथली चल रहा है और मैं यहाँ पे वेपन लेके भी आपको दिखा देता हूँ।
राइट क्लिक मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको स्प्रिंट करना है। मैं थोड़ा सेटिंग्स एक बार चेंज कर देता हूँ इसको ताकि हमें कंट्रोल जो है ठीक से हो जाए। आ, ये रहा हमारा एक ही इसको बंद कर रहा हूँ और अरे शिट, इसको रिस ओके इसको डिस्कार्ड करना पड़ेगा हमें क्योंकि गलती से मैंने इसको बंद कर दिया। तो फिर से मैं इसको लगा रहा हूँ कंट्रोल एडिटर, कंट्रोल एडिटर में जाके मैं इसको इसके ऊपर सेट कर रहा हूँ, ठीक है। हमारा शिफ्ट जो है यहाँ पे मैं रख देता हूँ ताकि हमारा जब भी मैं शिफ्ट का प्रेस करूँगा तो वो भागता रहे, ठीक है। तो ये सेव कर देता हूँ और इसको बंद, देखिए देख पा रहे हो अभी, ठीक है। मैं गन ले रहा हूँ और अभी शूट, ठीक है। तो ये रहा हमारा ट्यूटोरियल जो है, आप देख चुके हो कि हम कैसे गेम के अंदर आए। एक बार मैं पूरा प्रोसेस समझा देता हूँ। मैं लॉबी में जाता हूँ,
वापस लॉबी में क्लिक करता हूँ, ओके। अभी इसको ऑफ कर देना, फॉल मॉड्स को ऑफ करके वापस गेम पे जाना है। ऐसे लॉबी में पहुंच जाएगा, रिजॉइन नहीं करना है, कैंसिल करना है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है आपको यहाँ पे टाइम आउट आ जाएगा, ठीक है। तो जब भी आपको टाइम आउट आ जाता है, यहाँ पे टाइम आउट दिखता है, तो आपको फिर से इस पे जाना है सेटिंग्स में और लॉग आउट, ओके।
ये तब करना है जब आप बहुत देर लॉबी में रह चुके हैं और आपका गेम स्टार्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, तब ये करना है, वरना आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इमीडिएटली गेम ज्वाइन करते हो तो आपको गेम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देख, आप देख सकते हो यहाँ पे कि आ, ये ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं। तो मैं एक बार आपको पूरा प्रोसेस समझा देता हूँ। मैं पूरा प्लेयर एम एस I app बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो ये एम एस I app को मैं बंद कर देता हूँ और फिर से खोल के आपको बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए अभी आप मैं ओपन कर रहा हूँ एम एस I app player को। तो पहला स्टेप जो है आपको रूट एक्सप्लोरर में जाना है। आपने पहले ही उस फाइल्स फोल्डर ओपन कर लिया था, तो यहाँ से सिर्फ फाइल्स और लाइव दोनों को कॉपी करना है, लेफ्ट लॉन्ग प्रेस करना है तो ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाए। उसके बाद क्लिक करना कॉपी, उसके बाद आना है इस फोल्डर पे, इसे ऑलरेडी हम इसके अंदर है, तो हमें सिर्फ एक मिनट, ये हमने शायद कॉपी नहीं किया ठीक से, एक मिनट, इस पर क्लिक कीजिए कॉपी, और इसके बाद यहाँ पे आना है और यहाँ पे हमको पेस्ट करना है, do this for all existing item merge, और ये ये कॉपी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हमें इसको बंद कर देना है, सब चीज़ को बंद कर देना है और फिर से हमें बैटल ग्राउंड खोलना है bgmi. जैसे आप bgmi खोलोगे हमारा गेम चालू हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा लॉबी में आ चुके हैं और अगर हम तुरंत ही गेम स्टार्ट करते हैं, जैसे मैंने कहा हम अभी ट्रेनिंग ग्राउंड सेलेक्ट करके ट्रेनिंग ग्राउंड, यही ये प्रोसेस आपको नॉर्मल गेम में भी करना है, ठीक है। एटी परसेंट पहुँच गए हम, हमको जाना है, फॉल मोड्स को ऑन कर देना है और वापस आ जाना है। यहाँ पे आ जाएंगे तो ये अंदर चला जाएगा, ठीक है। अगर आप ये प्रोसेस नहीं फॉलो करोगे, अगर ये आप ये स्टेप नहीं फॉलो करोगे तो आपको ये जो आप फॉल मोड्स एनेबल नहीं करोगे न एटी परसेंट और गेम के लॉबी में पहुंच जाओगे, इन गेम लॉबी, तो वहाँ पे आपको this is not matching the required criteria बोल के एक एरर मैसेज आएगा। तो आप गेम आप और उसके बाद वो कहेगा कि आप एमुलेटर यूज़ कर रहे हो, तो, इस, तो उसको अवॉइड करने के लिए ये स्टेप हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो हम वापस आ गए गेम के अंदर, ठीक है। ये स्टेप फॉलो करके आप गेम खेल सकते हो, ठीक है। मैं अभी वापस लॉबी में जा रहा हूँ, क्लिक ओके, तो मैं इसको फॉल मोड्स ऑफ कर दे रहा हूँ और वापस गेम के अंदर जा रहा हूँ मैं, और हम यहाँ पे रीजन मैच नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये रहा पूरा प्रोसेस गाइस। अगर आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत हो रही है तो मुझे कमेंट्स में लिख के बताइएगा कि कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं आपको ज़रूर कमेंट्स में लिख के बताऊंगा कि क्या करना है आगे। अगर मेरे पास कोई सोल्यूशन है जो कि अगर रेगुलर जो प्रॉब्लम आते हैं वो अगर उसका सोल्यूशन है मैं ज़रूर दे दूंगा सोल्यूशन उसका, ठीक है। और अगर, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया, टेक केयर, बाय बाय।